तो दोस्तों ये है वो bag closer machine जिसमें आज मैं आपको सुई और ये लूपर उसका सेटिंग कैसे करना है वो बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम ये प्लेट खोल लेते हैं। देखिए ये प्लेट निकल गई है। अब आपको कैसे सेटिंग करना है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये सुई है bag closer machine की। सबसे पहले मैं ये कैप है, सुई की कैप, वो लगा देता हूँ। फिर दूसरी बात दोस्तों, आपको सुई में गड्ढा दिख रहा है, देखिए ये रहा गड्ढा। ये जो गड्ढा है वो पीछे आएगा, ये साइड आएगा। ये जो मशीन का व्हील है ये साइड गड्ढा आएगा, देखिए ये रहा गड्ढा, ये गड्ढा ये व्हील की साइड आएगा। तो हम आपको एक बात का ध्यान रखना है, ये जो सुई का जो होल है, ये सुई का होल वो सीधा आना चाहिए, टेढ़ा मेढ़ा नहीं आना चाहिए। देखिए ये एकदम प्रॉपर आ गया है ये सुई का होल। उसके बाद सुई को फिट कर देते हैं। ये लूपर होल्डर है, ये ऊपर जो लगी है वो लूपर है। अब उसको कैसे सेट करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए दोस्तों, आपको प्रॉपर सेटिंग दिखाई दे उसके लिए मैं अभी ये दांती जो है वो निकाल लेता हूँ, तो आपको प्रॉपर सेटिंग कैसे करना है वो दिखाई देगा। दांती या दंदाल बोलते हैं, उसे निकाल दिया है।
अब आपको मैं प्रॉपर सेटिंग कैसे करना है वो बताता हूँ। देखिए दोस्तों, ये है मशीन की सुई जिसमें यहाँ पे गड्ढा दिया गया है। एक ही रूल्स है लूपर और सुई सेटिंग का कि लूपर ये गड्ढे में से जानी चाहिए और ये गड्ढे में वापस आनी चाहिए। अगर लूपर ऐसे आगे जाती है तो गड्ढे के अंदर से ही जानी चाहिए और पीछे जाती है गड्ढे में से जानी चाहिए। ऐसे ऐसे ऐसे, ये हुआ प्रॉपर सेटिंग। वो मैं आपको इसमें करके दिखाता हूँ। देखिए अभी मैं ये लूपर है उसका होल्डर और लूपर टाइट कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, एक चीज़ आपको मैं बताना चाहता हूँ, ये जो लूपर है और ये जो सुई है, दोनों के बीच में कितना गैप होना चाहिए। देखिए ये जो आप देखिए ये जो गैप दिख रहा है वो एक सुई है, ये सुई जितना गैप है, ये सुई ऊपर नीचे करे उतना गैप है। देखिए ये देखिए ये सुई ऊपर नीचे अंदर से पास हो जाती है, इतना गैप होना चाहिए। ये एक सेटिंग मैंने बता दिया। अब दूसरा सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। देखिए आप ये पॉइंट में ध्यान से देखिए, ये रहा ये पॉइंट, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। देखिए ये लूपर जब जा रही है तब गड्ढे में से जा रही है। देखिए ध्यान से देखिएगा, ये लूपर जब क्रॉस हो रही है तो गड्ढे के अंदर से क्रॉस में हो रही है और फिर देखिएगा ध्यान से ये वापस भी जब आई देखिए तो गड्ढे के अंदर से ही जा रही है। इसे प्रॉपर सेटिंग बोलते हैं। देखिए ये लूपर गई, ये जो गड्ढा है उसमें से गई है और लूपर जब वापस आएगी, देखिए ये लूपर जब वापस आई तो गड्ढे के अंदर से ही क्रॉस हुई है। कभी भी लूपर और सुई का सेटिंग करें तो इस यही आपको ध्यान रखना है, लूपर जो है वो गड्ढे में से क्रॉस होनी चाहिए और वापस भी गड्ढे में से आनी चाहिए। इसे प्रॉपर सेटिंग बोलते हैं। और दूसरी एक बात, लूपर जो है वो सुई को थोड़ा टच करके जानी चाहिए। देखिए ये पॉइंट पे देखिए लूपर जो है वो सुई को थोड़ा टच कर रही है। जब लूपर और सुई एक दूसरे को टच हो गए तभी प्रॉपर धागा पकड़ में आएगा।
तो ये है सुई और लूपर का सेटिंग। अब मैं प्लेट लगा के आपको मशीन चला के दिखाता हूँ। तो दोस्तों मैंने ये bag closer machine में प्लेट लगा दी है, दांती और सब लगा दिया है और ये धागा भी लगा दिया है। अब मैं आपको मशीन चला के बताता हूँ कि सुई और लूपर का सेटिंग करने के बाद मशीन रिजल्ट कैसा देता है। देखिए दोस्तों, ये है इस मशीन की सिलाई। देखिए पीछे भी देखिए, ये है पीछे की सिलाई और ये आगे की सिलाई। देखिए कहीं पे भी कोई धागा या कुछ छोड़ नहीं रहा है। तो सुई और लूपर का सेटिंग करना कोई बड़ी बात है नहीं, इसलिए इस वीडियो में कुछ खास था नहीं। और फिर भी आपको ये सुई और लूपर का सेटिंग करने में कुछ पूछना बाकी रह गया हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिएगा। तब तक के लिए जुड़ते रहिए, सीखते रहिए। नमस्कार।